Hello student, welcome to my YouTube channel Tanish पर। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम आपके लाए हैं class 10th के।
इस वीडियो में हम लोग समीकरण हल करना सीखेंगे या x का मान ज्ञात करना भी सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो x का मान ज्ञात करने से पहले हम लोग कुछ बेसिक कंसेप्ट को समझ लेते हैं। देखिए a b c यानी कि a से लेकर के z तक जो होता है इसको कहते हैं पद और गिनती की संख्या यानी कि एक दो तीन इसी तरह से आगे तक रहेगा, इसको कहते हैं अचर पद। तो चर पद और अचर पद समझ गए। अब प्रश्न को देखते हैं। तो चलिए पहला नंबर प्रश्न को देखते हैं। तो पहला नंबर प्रश्न है x प्लस तीन बराबर नौ। तो देखिए यहाँ x जो है, x है चर पद और तीन जो है ये है अचर पद और ये नौ जो है ये भी है अचर पद। तो समीकरण को हल करने के लिए यही चीज समझना है कि देखिए बराबर के एक तरफ रखेंगे चर वाले पद को और बराबर के एक तरफ लिखेंगे अचर वाले पद को। तो यहाँ देखिए ये x है यानी कि चर पद है तो इसको बराबर के एक तरफ लिखेंगे और ये तीन जो है ये अचर पद है और ये नौ भी है ये भी अचर पद है, यानी कि इस दोनों को बराबर के एक तरफ रखेंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, ये तीन जो है इसका पक्षांतर करेंगे यानी कि इस तीन को बराबर के इस तरफ से इस तरफ लाएंगे। तो देखिए ये x है तो x तो यहाँ बराबर के इस तरफ है तो इसी तरफ रहेगा, बराबर का चिन्ह है तो बराबर का चिन्ह दे देंगे। अब देखिए ये तीन, ये तीन प्लस में है, जब इसको बराबर के इस तरफ लाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस में, तो हो जाएगा नौ माइनस तीन। अब देखिए ये हो जाएगा x बराबर नौ में से तीन को घटाएंगे तो हो जाएगा छः, तो x का मान आ गया छः, तो यही हो जाएगा इसका आंसर। अब दूसरा नंबर प्रश्न देखते हैं। तो दूसरा नंबर प्रश्न में है x माइनस तीन बराबर दो। तो ये x जो है इसको बराबर के इसी तरफ रखेंगे और बराबर का चिन्ह है तो बराबर का चिन्ह दे देंगे। अब देखिए ये तीन है, ये तीन जो है इसको बराबर के इस तरफ लाएंगे तो ये तीन बराबर के इस तरफ है माइनस में और बराबर के इस तरफ लाएंगे इसको तो ये हो जाएगा प्लस में तीन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए ये हो जाएगा x बराबर दो और तीन को जोड़ेंगे तो हो जाएगा पाँच, तो x का मान आ गया पाँच, तो यही हो जाएगा इसका आंसर। अब अगला प्रश्न देखते हैं। तो देखिए अगले प्रश्न में लिए हैं तीन एक्स प्लस तीन बराबर नौ। तो यहाँ देखिए ये चर पद है और ये अचर पद है और ये भी अचर पद है। तो क्या सीखे थे कि चर पद को बराबर के एक तरफ रखते हैं और अचर पद को बराबर के एक तरफ रखते हैं। तो ये तीन जो है इसको भी बराबर के इसी तरफ लाएंगे। तो इसके लिए देखिए तीन बराबर के इस तरफ है प्लस में, इस तरफ आएगा तो हो जाएगा माइनस में, तो ये हो जाएगा तीन एक्स है तो यहाँ पे तीन एक्स लिखेंगे, बराबर है तो बराबर, और नौ है तो नौ का नौ लिखेंगे, और तीन को बराबर के इस तरफ से इस तरफ लाएंगे तो इस तरफ है प्लस में, इस तरफ आएगा तो हो जाएगा माइनस में, तो ये हो जाएगा माइनस में तीन।
अब ये हो जाएगा तीन एक्स बराबर नौ में से तीन को घटाएंगे तो हो जाएगा छः। अब देखिए तीन एक्स बराबर आ गया छः, तो ये अभी एक्स का मान नहीं निकला है, ये तीन एक्स का मान है और हमें समीकरण को हल करना है, यानी कि x का मान ज्ञात करना है। तो इसके लिए हम लोग x का मान ज्ञात करेंगे। तो x का मान ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, ये तीन जो है इसको भी हटाएंगे। तो तीन कैसे हटेगा, तो यहाँ देखिए तीन जो है ये x के साथ में गुना के रूप में है, तो इसको बराबर की इस तरफ लाएंगे। तो जब इसको बराबर के इस तरफ लाएंगे तो हो जाएगा भाग के रूप में, यानी कि ये हो जाएगा x बराबर छः बट्टे में तीन। अब इसको काटेंगे तो तीन दूनी छः, तो x बराबर आ गया दो। तो यही हो जाएगा इसका आंसर। अब चौथे नंबर प्रश्न को देखते हैं। तो देखिए चौथा नंबर प्रश्न में है पाँच एक्स प्लस दो बराबर तीन एक्स प्लस आठ। तो देखिए ये पाँच एक्स चर पद है और ये तीन एक्स जो है ये भी चर पद है और ये दो जो है ये अचर पद है और ये आठ जो है ये भी अचर पद है। तो हम लोग क्या सीखे थे कि चर पद को एक साथ रखते हैं और अचर पद को बराबर के एक तरफ रखते हैं। देखिए ये तीन एक्स जो है ये चर पद है, तो इसको बराबर के इस तरफ लाएंगे तो बराबर के इस तरफ है प्लस में, इस तरफ आएगा तो हो जाएगा माइनस में। तो पाँच एक्स का पाँच एक्स माइनस में हो जाएगा तीन एक्स बराबर ये आठ है तो आठ का आठ लिख देंगे। अब देखिए ये दो जो है बराबर किस तरफ है प्लस में, इस तरफ आएगा तो हो जाएगा माइनस में, तो ये हो जाएगा आठ माइनस में दो। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच एक्स में से तीन एक्स को घटाएंगे तो आ जाएगा दो एक्स, बराबर का चिन्ह है तो बराबर का चिन्ह। अब आठ में से दो को घटाएंगे तो आ जाएगा छः। अब देखिए ये जो है ये दो एक्स का मान आ गया है छः, ना कि एक्स का मान आया है। हमें एक्स का मान निकालना है तो इसके लिए दो को हटाएंगे तो दो बराबर की इस तरफ है गुना के रूप में, इस तरफ आएगा तो हो जाएगा भाग के रूप में, तो एक्स बराबर हो जाएगा छः और बट्टे में हो जाएगा दो, और इसको काटेंगे तो दो तिया छः, तो एक्स का मान आ गया तीन। तो यही हो जाएगा इसका आंसर। आशा करता हूँ कि समीकरण का हल करना आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि अच्छे से समझ में आ गया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।